फ्रेंड्स, अगर मेरे तरीके से बनाएंगे ना snake gourd का सब्जी तो घर पे जो लोग ये सब्जी नहीं खाते वो भी उंगलियां चट के खा जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, मेरी recipe को end तक देखना है और अच्छे लगे मुझे comment box में लिख के भेजना है। नमस्ते, Tumpa Ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। मैं हूँ टुम्पा। आज मैं आप लोगों को snake gourd recipe दिखाऊंगी। आप लोग मेरे recipe को end तक देखिए, अच्छे लगे मेरे channel को like, share and subscribe कर दीजिए। तो चलिए देखते कैसे बनाते हैं ये snake gourd सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम snake gourd लिया। बंगाली में इसको chichinga बोलते हैं। ये सब्जी खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए ऐसे होते हैं chichinga. सबसे पहले हम इसका छिलका निकाल लेते हैं। इसका एक पतला वाला छिलका रहते हैं। ये देखिए ऐसे छुरी से घिसेंगे तो ये पतला वाला छिलका निकल जाते हैं। ये देखिए ऐसे। ये देखिए मैंने अच्छे से छिलका निकाल लिया। अब इसको दो टुकड़ा करके इसे पानी में रख देते और ऐसे करके सारे snake gourd का छिलका निकाल लेते। तो हमने सबका छिलका अच्छे से निकाल दिया। अब इसको पानी से अच्छे से धो के एक प्लेट पे निकाल लेते। अभी सब्जी को काट लेते। तो इसको ऐसे गोल गोल करके और पतला करके काटेंगे। ये देखिए ऐसे। तो ऐसे करके सारे सब्जी को काट लेते। तो सारे सब्जी हमने काट लिया। चलिए अभी हम इसको बना लेते हैं। तो मैंने गैस को ऑन किया, फ्लेम को मीडियम में रखते। चूल्हा के ऊपर एक कढ़ाई रख देते। कढ़ाई में ये दो टेबल स्पून ऑयल डाल देते। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो गए। अब इसमें दो सूखा मिर्च, थोड़ा सा साबुत जीरा और थोड़ा सा सरसों डाल देते हैं। अभी मसाला को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए मसाला फ्राई करके हो गए। अभी इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लहसुन और एक मीडियम साइज बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं। अभी प्याज को सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए प्याज सॉफ्ट हो गए। अभी इसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देते हैं। अभी मसाला को एक मिनट तक भून लेते हैं।
देखिए मसाला भून के हो गए। अभी ये जो सब्जी है ये कढ़ाई में डाल देते हैं। साथ में स्वाद अनुसार नमक और बीच में से काटा हुआ दो तीन हरी मिर्च डाल देते। अभी मसाले के साथ सब्जी को अच्छे से मिला देते। ये देखिए अच्छे से मिला दिया। अभी गैस को धीमी कर देते और एक ढक्कन से ढक के धीमी आंच में सब्जी को 10 मिनट तक पका लेते, यानी कि जब तक सब्जी सॉफ्ट ना हो जाए तब तक पका लेते। बीच में हम क्या करेंगे, सब्जी का ढक्कन खोल के एक दो बार हिला देंगे ताकि ये सब्जी नीचे से जल ना जाए, क्योंकि हमें इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। वापस ढक देते। चलिए 10 मिनट हो गए, अभी हम ढक्कन खोल के चेक कर लेते हैं सब्जी सॉफ्ट हुआ क्या नहीं। देख के तो लग रहा है सब्जी सॉफ्ट हो गए, फिर भी हम एक बार चेक कर लेते। तो थोड़ा सा सब्जी हमें कटोरी में निकाल लेते। ये देखिए सब्जी सॉफ्ट हो गए। अभी हल्का सा मिठास के लिए थोड़ा सा शक्कर डाल देते और बारीक कटा हुआ थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देते। अच्छे से मिला देते हैं सब्जी के साथ और एक बार। तो मेरा snake gourd सब्जी तैयार हो गए। अभी हम गैस को बंद कर देते। कढ़ाई को गैस से उतार के नीचे रख देते। ये देखिए कितना अच्छे लग रहे हैं, रोटी के साथ खाने के लिए एकदम परफेक्ट है। अभी गर्मा गर्म सर्व करने के लिए एक प्लेट ले लेते। प्लेट के अंदर रख देते ये सब्जी को। तो ये था मेरा आज का snake gourd सब्जी रेसिपी। आई होप कि मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी। ये बहुत simple recipe है, आप भी घर पे इस तरीके से बनाइए, खाइए और मुझे बताइए कि आप लोगों को कैसे लगा। आज यहाँ पर मैं एंड करते हैं, मैं आगे भी आऊँगी आप लोगों के पास मेरा नया रेसिपी लेके। तब तक के लिए आप खुश रहिए। Thank you so much. और हाँ, रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.